फ्रेंड्स, ये है हमारा गरम मसाला का सारे इंग्रेडिएंट। गरम मसाले के ये सारे इंग्रेडिएंट में हमने 10 तरीके के मसाले लिए हैं। ये गरम मसाला है, इसमें हमने 1 टेबलस्पून जीरा लिया है और 1 टेबलस्पून काली मिर्च और 1 टीस्पून हमने शाही जीरा लिया है। शाही जीरा ये देखिए काफ़ी पतले पतले होते हैं, ये काफ़ी पतले हैं। और ये हमारा जो नॉर्मल जीरा है ये मोटे मोटे हैं। शाही जीरा और नॉर्मल जीरे में काफ़ी अंतर होता है, लेकिन ये दोनों जीरे होते हैं। और ये है हमारा लौंग को हमने ½ टेबल स्पून लिया है, ये तकरीबन 15 है। और ये है हमारा छोटा इलायची, छोटे इलायची को हमने 12 लिया है। और ये है हमारा बड़ा इलायची, ये है काली इलायची जिसे हमने 5 लिए हैं। और ये 12 लिया है, वो है ग्रीन कलर का इलायची। और ये है हमारा जावित्री जिसे हमने 2 लिया है। और ये है हमारा जायफल, ये एक हमने लिया हुआ है, लेकिन एक का ज़रूरत नहीं है, हमें हाफ का ज़रूरत है, इसे हम हाफ कर लेंगे। और ये है हमारा Tej patta. Tej patta हमने 6 तेजपत्ते लिए हुए हैं। और 3 इंच हमने दालचीनी लिया हुआ है। ये सभी 10 मसालों को मिलाकर गरम मसाला बनता है। तो इससे पहले इन सभी मसालों को हमें हल्का सा भुनना है, सिर्फ हल्का सा गर्म करना है, ताकि इसका नेचुरल ऑयल जो आए रहता है मसालों का वो बाहर आ सके। 1 से 2 मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। नेचुरल ऑयल आने से इसका जो टेस्ट होता है वो भर जाता है। तो हमें सबसे पहले वही करना है, तो हम वही करने जा रहे हैं। पहले गर्म करेंगे। सबसे पहले हम इसमें जीरा को भुनेंगे अच्छी तरीके से, लगातार चलाते रहिए, लगातार चलाते हुए भुनिए, क्योंकि ये जीरा है। अगर आपका कढ़ाई या तवे ज़्यादा गर्म है तो तुरंत आप उसे गैस को ऑफ कर दीजिए। ये हमारा भुन चुका है।
काली मिर्च को आपको भूनने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर आपका काली मिर्च थोड़ा सा मुलायम है तो आप ज़रूर कढ़ाई में डालकर इस तरह से आप चला लीजिए ताकि मसाला अच्छे तरीके से पिसा सके। अब हम इसमें शाही जीरा डालेंगे। शाही जीरा को भी डालकर हल्का सा इसी तरह से भून लेना है। हो गया हमारा, इसे हम निकाल लेंगे। इस तरह से हम हरी इलायची, ये काली इलायची, जायफल, जावित्री, लौंग, जायफल हमें नहीं भुनना है। इस तरह से हम सभी को इसे भी हल्का सा भून लेंगे जिससे इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और नेचुरल ऑयल जो है ये ऊपर आ जाए। ज़्यादा नहीं भुनना है। अगर आपको स्मेल आने लगे तो समझ जाइए कि इसका नेचुरल ऑयल वो ऊपर आ चुका है। इसी तरीके से हम लोग ने Tej patta को भी भूनेंगे और जो हमारा दालचीनी है उसे भी भून लेंगे। Tej patta और दालचीनी को भी इसी तरह से भूनना है। अब हम इन सारे मसाले को ठंडा होने देंगे और जायफल को हम पहले तोड़ लेंगे क्योंकि मिक्सी में तोड़ करके ही हम उसे ग्राइंड कर सकते हैं। ये जायफल को हमने कुचल लिया है। अब कुचल कर जो हमारा पहले से जो तावा है, जो हमारा कढ़ाई गर्म था, उसमें हमने थोड़ी देर के लिए 1 से 2 सेकंड के लिए हिलाया है और उसके बाद हमने वापस इसमें डाल दिया है। ये सारे मसाले अभी ठंडे हो रहे हैं। ये हमारा मसाला ठंडा हो गया है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। हमने ग्राइंड करने के लिए मिक्सर के जार में डाल दिया है। अब हम इसे ग्राइंड कर रहे हैं। इसे अच्छे तरीके से पाउडर का रूप देना है। अगर आप चेक करें और दोबारा अगर आपका नहीं रहे ग्राइंड हुआ अच्छा से तो आप दोबारा ग्राइंड इसे कीजिए। हमारा ये गरम मसाला ग्राइंड हो गया है। अब ये बिल्कुल तरीके से तैयार है। अब हम इसे जार में रखेंगे। फ्रेंड्स, हमारा गरम मसाला बनकर तैयार हो गया है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट के ज़रिए बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमारे वीडियो को भी लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए कि घर पे गरम मसाला कैसे बनाया जाता है। ये काफ़ी शुद्ध होता है, इसमें कोई मिलावटी नहीं है। आपको कुछ नया सीखना है तो वो भी आप हमें कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। आपको ये वीडियो देखने के लिए thanks.